नमस्ते दोस्तों, मैं मम्ता सिंग अपनी चैनल स्टिचिंग क्लासेज में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपको बेबी सॉक्स बताने वाली हूँ ये छोटे बच्चों से लेके दो ढ़ाय साल तक के बच्चों तक आप बना सकते हैं जैसा आप चाहें, वैसा इसे फंदा कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं ये जानले के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े और मैं इसके बारे में आपको बताती हूँ तो दोस्तों, ऐसी और भी अच्छी जानकारियां लेने के लिए आप मेरे चैनल के संग जुड़े और इसे लाइक, सबस्क्राइब और शेयर करना न भोले अब मैं आपको बताऊंगी कि ये बेबी सॉक्स कैसे बनाते हैं ये यहां से शुरू हुआ है, ये और यहां पे आके ये बंद हो जाता है इसमें बस एक सिलाई लगती है, यहां से यहां तर और इसमें ये मैंने रिबन की डोरी डाली हुई है, आप चाहें तो अपने मन पसंद कोई भी डोरी डाल सकती है तो चलिए मैं आपको बताती हूँ ये कैसे बनता है इसको बनाने के लिए हम यहां से फंदा डालेंगे, जैसा कि मैंने ये डाला हुआ है इसमें मैंने 33 फंदे डाले हैं आप चाहें तो इसे कम और जादा कर सकते हैं इसको बनाने के लिए बहुत ही कम उन लगता है और इसे आप कभी भी खाली समय में आराम से बना सकते हैं इसके लिए मैंने 9 नंबर की सलाईया ली हुई है जो अब मैं आपको बना के बताती हूँ कभी भी चलाई शुरू करने के पहले बिनाई सुरू करने के पहले आप पहले सलाई ऐसे डाल के इस फंदे को उतार ले फिर उन ऐसे आगे करके इसको आप ऐसे उल्टी सलाईयां बुल ऐसे ऐसा हम आठ सलाईयां बिनेंगे जिससे की ये चार धारियां आ जाएंगे ऐसे तो इसके लिए हम इसको दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बिनेंगे देखे जैसे ये मैंने ये पूरी एक सलाई बिननी है अब इसको फिर दूसी तरफ जब हम करते हैं तो इसको फिर ये पहला पंदा ऐसे उतार के उन सलाईयों के बीच से ऐसे आगे निकाल के फिर ये हम पूरा उल्टा उल्टा बिन देंगे इसी तरह से हम ये आठ सलाईयां यानि की ये चार धारी पनाते हैं देखे जैसे कि ये इतना ये हमारा ये चार लाइन तयार हो गया है ये ऐसी अब इसकी बाद फिर हम आठ सलाई ये साधा भी लेंगे साधा यानि सीधी उल्टी सलाईओं में ये हम आठ सलाई भी लेंगे यहीं से हम स्टार्ट करेंगे इसके लिए हमें ये फिर ये पहला पंदा उतार के फिर यहां से ऐसे सीधा बिनना रहेगा यहां से हम आठ सलाई चोड़ेंगे देखे जैसा कि ये मैंने ये साधी सलाईओं ये आठ सलाई साधा भी लिया है सीधा उल्टा इसके बाद हमें ये रिबन डालने के लिए ये जाली बनानी है उसके लिए मैंने फिर इसी तरीके से ये चार सलाईओं और यानि की दो धारी बना लिया है अब इसके बाद हम ये जाली बनाएंगे जिसमें कि मैंने ये रिबन डाला है इसके लिए आपको फिर सीधा बिनना पड़ेगा इसके लिए सबसे पहले ये पहला फंदा उतार के ये दो फंदे एक साथ सीधा बिन लेंगे फिर उन आगे फिर ये दो फंदा ये एक साथ बिन लेंगे ऐसे हम पूरी सलाई बनाएंगे जिस तरीके से सीधा बिनते हैं सीधे फंदों को उसी तरीके से ये हम दो फंदा एक साथ ऐसे बिनेंगे हर बारी उन आगे करे और ये दो का एक कर देंगे इस तरह से हमारी जाली भी पढ़ जाएगी और फंदे भी कम नहीं होंगे अब हमारे पास सिफ दो फंदे बचे हैं तो इसको हम दो का एक नहीं करेंगे इसके लिए हम उन आगे करके इन दोनों फंदों को ऐसे साधा बिलतेंगे फिर हम ये पूरी सलाई उल्टी बिनाई कर लेंगे इस तरीके से हमारा जाली बन जाएगा जिसमें की हम रिबन को डालेंगे इस तरीके से हमने पूरी बन जाएगा ये दो धारियां बनाई हैं, यानि कि चार सलाई, उसी तरह अब हम यहां पे भी ये दो धारियां बनाएंगे, लेकिन इस बार हम ये तीन सलाई भी देंगे, और उल्टे तरब से फिर हम पंजे बनाएंगे, ऐसे करके फिर उन आगे, ये अब हम फिर दो धारियां इस तरीके बिन लेंगे, देखिए, इस तरीके से, जैसे मैंने यहां बनाएका, उसी तरीके से, यहां मैंने यह तीन सलाईयां बिन ली है, जिसमें यह सीधी तरफ दो धारी पड़ चुकी है, अब उल्टी तरफ से हम यह पंजा बनाने के लिए पूरी सलाई को नहीं बिनेंगे, इधर के ये 11 फंदे हम छोड़ देंगे फिर सलाई पलटके इसको हम फिर ये पहला पंदार से उतार के आगे 11 फंदे बीच के बीने ने फिर इधर से भी ये 11 फंदे हम छोड़ देंगे इन बीच के 11 फंदों से हम ये पंजे बनाएंगे इसके लिए हम बस सीधी उल्टी सलाईउं से 16 सलाई का ये पंजा तयार कर लेंगे इस तरीके से सिफ बीच के फंदों को बीच के 11 फंदों को हम 16 सलाई बनाएंगे ये यहाने के बाद फिर यहां से हम ऐसे सलाई पलट देंगे और फिर इसको पहला पंदार से उतार के कभी भी बिनाई शुरू करें तो पहले फंदे को उतार लेना चाहिए इससे बिनाई भी अच्छी होती है और किनारा भी ज़्यादा फैलता नहीं है फिर यहां से पलटके यह हम 16 सलाईयों का पंजा तयार कर लेंगे यह मैंने यह पंजे के लिए यह 16 सलाईया सीधी उल्टी सलाईयों में इस तरीके से 20 के 11 पंदों का बना लिया है अब हम इसमें से जो ये हमने पहला फंदा उतारा था ये जो चोटियों जैसी दिख रही है इसमें से हम ये आठ फंदे बना लेंगे ऐसे इस तरीके से उठाते हैं अब इनको भी हम ये उल्टे तरब से ही इस तरीके से बिन लेंगे ये होने के बाद फिर ये जो बाकी के ग्यारा फंदे हम लोगों ने पहले छोड़े थे इसको भी हम ये पूरा दिन लेंगे साथ में यहां से हमारा एड़ी का हिस्सा बनना सुरू होगा इसके लिए हम दोनों तरब से उल्टी सलाईया बिनेंगे अब यहां से हम फिर उल्टे फंदे पहले ऐसे उतार के फिर आगे करके ये उल्टे तरफ से इस तरीके से बिनाई शुरू करतेंगे यहां पूरा उल्टा बीनेंगे इन बीच के ग्यारा पंदों को भी इसी तरीके से हम बना लेंगे अब जिस तरीके से हम लोगों ने इस तरफ आठ पंदे उठाये थे उसी तरीके से अब इस तरफ भी यह देखिए यह जो चोटिया बनी हुई है इन में से हम यह आठ पंदे फिर उठा लेंगे स कि अपते हैं इस सेट भी जो 11 फंदे बचे थे इनको भी हम इसी के साथ मिला के उल्टा बिन लेंगे। तोनों तरफ से 38 फंदे उठाने के बाद 33 फंदे में हमारे 16 फंदे और बढ़ जाते हैं तो हमारे ये पूरे 49 फंदे यानि कि 49 फंदे ये हमारे हो जाते हैं। अब इन फंदो का हम ये एड़ी बनाएंगे। इस एड़ी को बनाने के लिए भी हम दोनों तरफ से उल्टा बिनेंगे ताकि हमारे ये धारिया बन जाएं। तो इसके लिए हम ये दस सलाईयां भी पहले नौ सलाईय में हम ये धारियां डालेंगे और दस्वी सलाई के लिए हम ये जोड बनाएंगे फिर पहला फंदा उतार के बून आगे करके इसी तरीके से हम ये नौ सलाईयां बना लेंगे एक हमारा ये हो चुका है ये हमारी तूसरी सलाई है इसको लेके हम नौ सलाई दीनेंगे फिर उल्टी सलाईयों में हम इसको चोड़ देंगे जिससे कि हमारा नीचे का पंजा पूरा तयार हो जाएगा देखिए इस तरीके से ये मैंने नौ सलाईयां बिन ली है जिसकी मेरे पास ये एक तो तीन चार ये पांच धारियां आ गई है अब उल्टे तरब से हमें ये जोड़ लगाना है जिससे कि हमें सिलाईयना करना पड़े और एड़ भी सौट हो जाती है बच्चों को अराह रहता पहनने में इसके लिए हम फिर उल्टे तरब से इसको पहले पंदे को उतार के जो मेरा 49 पंदे तयार थे उसमें से हम 25 Shanghai Champagne को आ explodes डूचों को बाले त supports ग्रेवे वपाना में 1 स्थां क में जिससे एंसे इस एगा है मैं तर रगा है मुंनulरे तो इसको जन 요렇게 को में पहा है पाए में बालाह टोग सपуждग इधर 25 और इधर 24 अब इसको हम ऐसे मोड़ देंगे इस तरीके से उल्टे तरफ से अब हमको इसके लिए एक और सलाई चाहिए होईगी इसके लिए अब हम सपे पहले ये इधर का ये पहला पंदा ऐसे उतार के और ये इसको ऐसे बिन लेंगे इससे हमारा समय भी बचेगा और मेरा उन भी साथ के साथ में चलता जाएगा ये पीछे का उतारा और आगे का ये इस तरीके से बिन लेंगे ऐसे उतारा और ये बिन लेंगे ये ऐसे इस तरीके से हम पूरी सलाई बिन लेंगे जिससे हमारा ये जो अराम से बन जाएगा इस तरीके से हम ये पूरी सलाई बना लिए दोनों सलाईयों के पंदे एक सलाई पर इस तरीके से आ जाएगा फिर ये लास्ट का पीछे वाला फंदा भी ऐसे हम उतार लिए अब इसको फिर अपनी तरफ ऐसे घुमाईए अब हम इसको बंद करेंगे तो शुरुवात में हम ये ऐसे तीन फंदे लेके एक साथ बिंदेंगे फिर ये फंदे को इसमें चड़ा के अब हम ये दो दो फंदों का जोड़ा लेके कुल तीन फंदे एक जो हमने लिया है पहले का और दो ये इसको एक साथ उतार देंगे इसी तरीके से ये हम उतार देंगे तो हमारा नीचे फंदा आपस में चुड़ भी जाएगा और हमको सिलाई भी नहीं लगानी होगी और ये आराम से हो जाएगा ये चड़ा के ये ऐसे तीन फंद एक साथ इस तरीके से हम ये बंद कर देंगे तो हमारही बंद क्यूमड़ लुड़ लूश जाएगा ये ये बंद कर देंगे तो हमारा ये इसी बंद कर देंगे ये प्यागो चोईड़ लूश्ण dot odorlo इसको बनाना बहुत ही आसान है इसमें जड़ा सी भी दिकत नहीं आती लिए अंग्त में ये 3 फंदे जब हमारे बन गए ऐसे ऐसे खीश लीजे इसमें से तायट करके अब इसको हम यहां से कट कर लेंगे फिर अपना ये ओन हैसे हम खीश लेंगे ये हमारा उन खीश और आप ये खुलेगा नहीं और ये देखे ऐस तरीके से हमारा ये अब हम इन खुले भागों की सिलाई करेंगे ऐसे ही उल्टे तरफ से इसके लिए हम यह जो हमारा उन बचा हुआ है इसी से हमारी सिलाईया पूरी हो जाएंगे अब इसको हम यहां से कट कर देंगे फिर इसको हम सोई से सिल देते हैं इन दोनों को अच्छे से इस तरीके से मिलाके सबसे पहले इधर से ऐसे इसको उल्ट इहर खीच लेंगे अब यह जो हमारे उल्ट के टुकड़े दिख रहे हैं इसको हम सिलाई में ही ऐसे शिपा देंगे ऐसे पर यह जो हमने चोटिया उतारी थु पहला पंदर जो चोटिया बनी हुई है उन्हीं को पकड़के हम सिलाई कर देते हैं इससे हमारी सिलाई भी आसान हो जाती है और जल भी हो जाती है ऐसे इस तरीके से और यह देखिए यह जो हमारे उनके टुकड़े निकले हुए थे यह ऐसे पजली है और फिनिशिंग आपर है इस तरीके से हम यह सिल देंगे इन चोटियों को पकड़के इस तरीके से सिलना बहुत आसान होता है और यह जल्दी हो भी जाता है लास्ट में ऐसे होने के बाद मिस्को ऐसे बीच में से निकालके शल्द दागे को इस तरह से खीच की यह टैट करके शल्दी होता है इसको हम कड़ कर देंगे यह हमारा वेबी सॉक्स तयार होता है अब इसको हम सीधा कर लेंगे इस तरीके अब हम इसमें यह रिबन डाले लेंगे इसके लिए मैंने यह रिबन लिया हुआ है इस तरीके से इसको आप एक पिन की सहता से आराम से डाल सकते ऐसे पिन करने के बाद आप यह बीच का जो है यहां से हम यह अंदर डालना शुरू करेंगे, ऐसे ऐसे, इस तरीके से बहुत आसान तरीके से हम इसको डाल सकते हैं तो देखें, यह यहां से यह बहारा है इसको आप अच्छे से सेट कर दीचें इस तरीके से आप चाहें तो इसमें इसी उनका डोरी बना के भी डाल सकते ही फ्रोशय से भी बन जाती है और हाध से इसको एट के भी बना जाता है कि यह हो गया अब इसकी नारों को अच्छे से फिनिशिंग देने के लिए यहादे से मोर देंगे और इसको अच्छे से इसे कट कर देंगे, तो यह इस तरह से इसी तरह से इंधर का दें, इस तरह से इस तरह से, यह हमारी दोने सॉक्स तैरा है, इसको आप चाहें तो सेम कलर का भी रिबन डाल सकते हैं, कांट्रास्ट में भी डाल सकते हैं, यह किसी भी बच्चे को पहने में सॉट भी रहेगा, और जाडों में आराम भी रहेगा, अकर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया, तो आप इसको लाइक और शेयर करना न भूले, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें, कर दो आपको